तो चलिए दोस्तों, आज है 8 जुलाई और आज के बनने वाले haryana current affair के क्वेश्चनों को हम रिवीजन कर लेते हैं। अगर आपने जून के महीने की टॉप 70 क्वेश्चनों वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे भी रिवीजन करना मत भूलिएगा, क्योंकि उसमें मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को ही शामिल किया है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर वीडियो के लास्ट में या फिर आई बटन पर कहीं पर भी मिल जाएगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं। अगर आप हमारी किसी भी वीडियो का पीडीएफ खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए और उसके बाद जितने रुपए आप पे करेंगे उतने महीने की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला प्रश्न है, हाल ही में हरियाणा साहित्य अकादमी ने कितने नए पुरस्कार देने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की गई है 14 नए पुरस्कार देने की घोषणा। हरियाणा साहित्य अकादमी के द्वारा वर्ष 2021 से हिंदी तथा हरियाणवी भाषा की विभिन्न विधाओं में 14 नए युवा श्रेष्ठ कृति पुरस्कार शुरू किए जा रहे हैं, जिसके तहत विजेताओं को इकतीस इकतीस हजार रुपये की पुरस्कार राशि प्रदान की जाएगी। अकादमी के निदेशक डॉक्टर चंद्र त्रिखा ने बताया है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल, जो अकादमी के अध्यक्ष भी हैं, के विशेष निर्देशों पर राज्य में दिए जाने वाले युवा लेखक सम्मान पुरस्कार की संख्या भी 2 से बढ़कर 4 हो गई है। इसके अतिरिक्त अब इस पुरस्कार के तहत विजेता को पचास हजार रुपये की बजाय 1 लाख रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के द्वारा हरियाणवी भाषा के माध्यम से प्रदेश के लोक साहित्य एवं संस्कृति के प्रति उल्लेखनीय योगदान के लिए लोक कवि दयाचंद मायना के सम्मान में एक नया साहित्यकार सम्मान भी अनुमोदित किया गया है। उन्होंने कहा कि अकादमी के द्वारा यह सम्मान वर्ष 2021 से लोक साहित्य एवं संस्कृति वर्ग के अंतर्गत लोक कवि दयाचंद मायना सम्मान के नाम से आरंभ किया जा रहा है। इस सम्मान की राशि 2 लाख रुपए होगी। इसके बाद है, हाल ही में किस विश्वविद्यालय ने गन्ने की उन्नत अगेती किस्म सी ओ एच एक सौ साठ विकसित की है? तो ये विकसित की है एच ए यू ने। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कृषि वैज्ञानिकों ने इस वर्ष गन्ने की उन्नत अगेती किस्म सी ओ एच एक सौ साठ विकसित की है, जो प्रदेश के किसानों व चीनी मिलों के लिए वरदान साबित होगी। यह किस्म जल्द पकने वाली व आर्थिक शर्करा वाली है और किसानों की आमदनी बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। इस किस्म को विश्वविद्यालय के क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र उचानी करनाल के वैज्ञानिकों ने विकसित किया है। सी ओ एच एक सौ साठ किस्म का तना मध्यम आकार का मोटा होता है, जिसमें बड कुशन होता है। इसकी पत्तियां गहरी हरी व मध्यम चौड़ी पत्ती वाली कोनोपी होती है। वह इसके पत्ते झुके हुए होते हैं। इनमें बोबिन के आकार के इंटरनोड्स होते हैं। इनका तना ठोस होता है, जिसमें छेद न के बराबर होते हैं, जिससे इसमें रस की मात्रा अधिक होती है। इस किस्म की 838 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की औसत पैदावार आंकी गई है। इसके अलावा यह किस्म गिरती भी नहीं है और मोड़ी फसल भी ली जा सकती है।
इस किस्म के रोपण के 300 दिनों में ही खांड का अंश उच्च स्तर का होता है, जिसे प्रति हेक्टेयर 11.36 टन वाणिज्य गन्ना चीनी प्राप्त होती है। इसके बाद है रूस के उफा में होने वाली जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में हरियाणा के कितने पहलवानों का चयन हुआ है? तो ये हुआ है हरियाणा के 17 पहलवानों का चयन। रूस के उफा में 16 से 22 अगस्त तक होने वाली जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के लिए चुने गए 30 पहलवानों में अकेले हरियाणा के 17 पहलवान शामिल हैं, जिनमें महिला वर्ग में तो 10 में से 8 हरियाणा की पहलवान चुनी गई हैं। भारतीय कुश्ती संघ के संयुक्त सचिव विनोद तोमर ने बताया है कि दिल्ली में पहलवानों का ट्रायल लिया गया है। इस ट्रायल के आधार पर रूस में जाने वाले पहलवानों के नाम की घोषणा कर दी गई है। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने किसान कल्याणकारी योजनाओं के तहत किसानों को कितनी आर्थिक सहायता दी है? तो ये दी गई है ग्यारह हजार करोड़ रुपए। हरियाणा सरकार ने किसान कल्याणकारी योजनाओं के तहत बयालीस लाख किसानों को ग्यारह हजार करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी है। इसके बाद है, हरियाणा सरकार ने बाजरे की जगह किस फसल को बोने वाले किसानों को फ्री में बीज देने की घोषणा की है? तो ये है मूंग की फसल बोने पर। मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत कृषि एवं किसान कल्याण विभाग के द्वारा दो तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं। धान की जगह कपास व मक्का उगाने पर किसानों को प्रति एकड़ सात हजार रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाती है। वहीं सरकार के द्वारा बाजरा को छोड़कर मूंग, इसके अलावा अरहर, अरंड आदि उगाने पर बीज पर भी नब्बे प्रतिशत तक अनुदान दिया जाता है और प्रति एकड़ चार हजार रुपये प्रोत्साहन राशि भी दी जाती है। किसानों को इस योजना का लाभ फसल उगाने पर अधिकारियों के सत्यापन के बाद ही मिल पाएगा। किसानों को मूंग उगाने को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ किसानों को बीज फ्री में भी दिया जाएगा। इसके बाद है, इसी माह टोक्यो ओलंपिक का आगाज होने जा रहा है। इसमें हरियाणा के कितने खिलाड़ियों का चयन हुआ है? तो ये हुआ है हरियाणा के इकतीस खिलाड़ियों का चयन। टोक्यो ओलंपिक्स में भारतीय दल में सबसे ज़्यादा इकतीस खिलाड़ी हरियाणा से ही हैं। गौरव की बात यह है कि तीन खिलाड़ी दुनिया के नंबर वन रैंक पर हैं। हरियाणा से बॉक्सर अमित पंघाल, जिनकी ओलंपिक समिति और अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग संघ की तरफ से नंबर वन रैंक है। इसी तरह कुश्ती के अंदर तिरपन किलो भार वर्ग के अंदर महिला पहलवान विनेश फोगाट की भी कुश्ती रैंक के अंदर नंबर एक रैंक है। इसके बाद इसी तरह से शूटिंग के अंदर यशस्विनी देसवाल 10 मीटर एयर पिस्टल के अंदर नंबर वन रैंक पर काबिज हैं। झारखंड से तीर अंदाज दीपिका कुमारी भी व्यक्तिगत स्पर्धा में टोक्यो ओलंपिक्स में तीसरी बार भाग ले रही हैं। दीपिका की रैंक भी नंबर वन पर है। हालांकि टॉप फाइव में भी भारतीय खिलाड़ी शामिल हैं, जिनमें पहलवान बजरंग पूनिया की रैंक नंबर दो है। गोल्ड जीतने पर खिलाड़ियों को हरियाणा सरकार के द्वारा छः करोड़ रुपए की नगद पुरस्कार राशि भी दी जाएगी। तो ये तो बल्ले बल्ले है भाई, अगर आप भी बेरोजगार हैं, नौकरी नहीं मिल रही है, तो एक बार एक बस पूरे लाइफ में एक बार आप अपना लक्ष्य बना लीजिए कि एक बार गोल्ड लेके आना मुझे बस खेल के अंदर, उसके बाद छः करोड़ आपके हो जाएंगे, बल्ले बल्ले, फिर पूरी ज़िंदगी आराम से बैठ के खाना किसी तरह, ख़त्म नहीं होने वाली है। खैर चलिए अब हम देख लेते हैं कल के प्रश्न का आंसर। कल हमने आपसे पूछा था कि हरियाणा के किस पड़ोसी राज्य ने उड़ान नाम की योजना शुरू की है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है पंजाब ने ये शुरू की है। हाल ही में पंजाब ने महिलाओं को हर महीने सैनिटरी पैड बांटने के लिए उड़ान योजना को शुरू किया है। अंतर्राष्ट्रीय मासिक धर्म स्वच्छता दिवस के अवसर पर पंजाब की सामाजिक सुरक्षा महिला और बाल विकास मंत्री अरुणा चौधरी ने महिला सशक्तिकरण उन्मुख उड़ान योजना को शुभारंभ किया है। इस योजना के तहत राज्य की जरूरतमंद महिलाओं और लड़कियों को हर महीने सैनिटरी पैड मुफ्त में वितरित किए जाएंगे। इस योजना के लिए प्रति वर्ष चालीस पॉइंट पचपन करोड़ रुपए का कोष भी आवंटित किया गया है।
There. Subscribe to my channel.
तो चलिए अब हम देख लेते हैं क्वेश्चंस ऑफ the day.
And also press this bell.
हाल ही में हरियाणा ने विश्व साइकिल दिवस बनाया है। विश्व साइकिल दिवस किस दिन मनाया जाता है, आपको बताना है। यहाँ पर चार ऑप्शन है, दस जनवरी, बारह मार्च, तीन जून या फिर पाँच अप्रैल को। तो राइट ऑप्शन आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो आज की वीडियो यहीं पर खत्म होती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। कल मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।